किसी भी बीमारी के आयरवेदिक चिकित्सा या हम से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल आयरवेदिक समदान को सब्सक्राइब जरूर करें आज हम बात करेंगे अफीम की आदत छुड़ाने के उपाजों के बारे में अफीम खाना एकदम से ना छोड़कर जरास जरासी नीत घटा घटा कर खाने से अफीम की आदत छुड़ जाती है और अधीक वेदना भी नहीं होती अफिम की आदत चुडाने के लिए अफिम खाने वाले को बीना बताए ही एक बाजरे के दाने भर अफिम नीती एक नियम से घटा घटा गर देना चाहिए उसे कहें कि घी, दूद, आदित तरल पदार्थ खुब खाये तथा मामोली कष्टों से घवराये नहीं कुछ ही दिनों में अफिम छूप जाने पर खुशी का ठीकाना न रहेगा यदि कोई एक दम अफिम छोड़ना चाहे तो केवल नौ से दस दिन तक धीरज के साथ भयंकर कष्ट सहने के लिए तयार रहना पड़ेगा दिन में आठ दस बार साथ साथ ग्राम दूध पीने और मक्षन, मलाई, घी, हलवा आदी तरल पदार्थों के सेवन पर जोड़ देना तथा दिड़ संकल्प और धैरे की जरुरत है दर्स्त रुकने की दवा नते, आनिद्रा तथा दर्द आदिव पद्रव के लिए अन्य उपाय करें जरा जरा सी मातरा नित्त घटाने और खाने वाले को मालूम नहोंने देने से कई व्यक्तियों की अफिम छुट गई है अफिम खाने की आदत वाले व्यक्ति को केवल अजवायन सिवन कराने से अफिम के विकार नहीं होते तथा धीरे धीरे अफिम खाने की आदत छुट जाती है अगर आपके जहन में कोई सवाल या परमर्चों तो कमेंट जरू करें धन्यवाद